हम अत्यधिक विषैली दुनिया में रहते हैं, जहां जीवन काल कम हो रहा है और बीमारियों की संख्या बढ़ रही है। यही कारण है कि हमें नियमित रूप से रक्तदान करते रहना चाहिए। रक्तदान एक अद्वितीय शक्तिशाली कार्य है। रक्तदान करने से न केवल प्राप्तकर्ताओं को लाभ होता है, बल्कि रक्तदाताओं के लिए भी कई स्वास्थ्य लाभ होते हैं। रक्तदान करने से दाता के भावनात्मक और शारीरिक स्वास्थ्य को लाभ होता है, जैसे यह तनाव को कम करता है। इसे देखते हुए आजादी के पचहत्तरवें अमृत महोत्सव के उपलक्ष्य में दो महाराष्ट्र मेडिकल कंपनी ने 26 नवंबर 2022 को शासकीय मेडिकल कॉलेज nagpur के सहयोग के साथ कॉलेज के परिसर में रक्तदान शिविर का आयोजन किया गया था। इस अवसर पर एनसीसी कैडेट्स ने 138 यूनिट ब्लड डोनेट किया। कैंप का उद्घाटन महाराष्ट्र मेडिकल कंपनी एनसीसी के कमांडिंग अफसर ने किया और वास्तविक प्रक्रिया तथा इसकी जानकारी एनसीसी छात्रों के लिए रक्तदान शिविर बहुत ही उत्साहजनक था। इस शिविर में एनसीसी के छात्रों ने केवल अपने कर्तव्य के प्रति प्रेरित किया, बल्कि उन्हें अनुभव प्राप्त किया और इसके माध्यम से भय मुक्त करने की मदद भी मिली। एनसीसी की टीम द्वारा दानदाताओं को एनर्जी ड्रिंक के साथ जलपान कराया गया। इस कार्यक्रम में शासकीय मेडिकल कॉलेज nagpur के डीन डॉक्टर राज गजभिये, nagpur समूह मुख्यालय के प्रशिक्षण अधिकारी lieutenant colonel Amit Bali, signal ACC के कमांडिंग अफसर DB Rai, Maharashtra medical company NCC ANO captain Seema Tayde तथा दो महाराष्ट्र मेडिकल कंपनी एनसीसी के पीआई स्टाफ सीएचएम निवृत्ति मेंगड़े, प्रशिक्षण NCO Shri Om Sharma, QM Hitesh Kumar, nursing सहायक केदार एसईओ, एनसीओ प्रिंस लॉर्ड तथा अधिकारी कर्मचारी उपस्थित थे। एवं शासकीय मेडिकल कॉलेज nagpur से आई ब्लड सेंटर की team doctor Varsha Singh BTO, Kishore Dharmale समाज सेवा अधीक्षक, lab technician Ujjwala Dhenge, Santosh Tembekar counsellor, Amol Phate, Dinesh Khadtar आदि शामिल थे। INBCN NEWS के लिए अभिषेक पानसी।